मुहावरे मनुष्य के द्वारा निरंतर प्रयोग किए जाने वाले वाक्यांश जो कि एक चमत्कारपूर्ण अर्थ की अभिव्यक्ति करते हैं। जी हाँ, ऐसे ही मुहावरों में से मुझे एक मुहावरा तब याद आया जब मैं कर्मवीर विशेष कौन बनेगा करोड़पति का प्रसारण अपने दूरदर्शन पर देख रहा था। उस प्रसारण में दो चिकित्सक पति पत्नी निमंत्रित थे, जो कि महाराष्ट्र के बैसराल क्षेत्र में छत्तीस वर्षों से वहाँ के आदिवासियों की चिकित्सा एवं उनकी आर्थिक स्थिति को सुधारने में लगे थे। उस समय श्री अमिताभ बच्चन जी और उनके बीच वार्तालाप करते हुए समय पत्नी ने कहा कि उन्हें लगता है कि वे उस स्थान के सबसे महत्वपूर्ण आदमी हैं। इस कथन को वह अहम के आवेश में आकर नहीं कह रही थी। उनका इस कथन को कहने का यह तात्पर्य था कि आम ज़िंदगी को छोड़कर जाना और उसके उपरांत वहाँ पर जाकर उन आदिवासियों के बीच रहकर उन्हें ऐसा प्रतीत हुआ कि वे ही हैं जो उन सभी को विकास की ओर ले जा सकते हैं। इसी समय मुझे यह मुहावरा अंधों में काना राजा याद आया, जिसका अर्थ अज्ञानियों में अल्पज्ञान वाले का सम्मान होना है। परंतु यहाँ पर मुझे इस मुहावरे का अर्थ कुछ और ही प्रतीत हुआ। भले ही इस मुहावरे के अनुसार उस प्राणी के पास अल्प ज्ञान है, परंतु उसके पास कुछ ज्ञान तो है। तो मुझे यह महसूस हुआ कि क्यों ना वह प्राणी इस अल्प ज्ञान को, उन पूर्णतः अज्ञानी प्राणियों को पूर्णतः ज्ञानी बनने का मार्ग दर्शाए। जिस प्रकार उन दोनों पति पत्नी ने उन आदिवासियों को विकास का मार्ग दर्शाया। इसी पर मुझे मैंने एक पंक्ति बनाई थी जो कि है, अंधन में काना राजा, एक छोड़ बाकी अज्ञान, वाकी आखन से सबने देखो, सब ही बन गए विद्वान।